लेकिन फिर भी परिणाम कर लिया करो। मैंने एक दिन कहा था आपसे, पुण्य कमाने का सबसे श्रेष्ठ उपाय आपको बताया, फिर भी ना कमा पाओ तो आपकी, देखो कुछ लोग होते हैं रुपेश, पूंजी लगे भी नहीं और लाभ हो जाए। झांझी जी ऐसा ही है ना? हाँ, बीच का काम करो और पूंजी उसने लगाई, उसने खरीदी करना है, बीच में हमने फोन लगाया और काम बना लिया। क्या करते हैं? ऐसा ही तो होता है अखिलेश, ऐसा नहीं होता क्या? मेहनत कोई कर रहा है, दूसरा भी मेहनत कर रहा है, उसको और इसके बीच में एक फोन और काम बन जाता है। ऐसी चीज़ें कुछ लोग सीख लेते हैं। देखना ये जो नरेंद्र जी बैठे हुए ना, ये ऐसे ही वाले हैं। अभी आप समझ नहीं रहे कैसे वाले हैं। सुरेंद्र राजन भैया, ये ऐसे ही लोग हैं। वे निर्ग्रंथ तपोधन आचार्य परमेष्टि मुनि परमेष्टि, वे तो मेहनत कर रहे और लाभ बीच में ले रहे। कुछ बात समझ में आई? व्यापार में क्या करते थे झांडी जी, ऊपर वाले को और बीच वाले को बीच में फोन लगाया और सारा काम बनाया। ऐसे ही ये तो जा रहे हैं मुनिराज मोक्ष मार्ग में और ऊपर मोक्ष मिलने वाला है, इनको लाभ होने वाला है, और बीच में इनको इनकी चर्या करा के, इनकी आहार चर्या भैया वृत्ति करके और बीच में अपना पुण्य कमा लिया करते हैं। ऐसे लोग यहाँ पर हैं। यानी ऐसे देखो, सब लोगों को माँ ऐसे लोगों से शिक्षा लेनी चाहिए। घर में ही चौका नहीं लगाने के परिणाम बन पाते। घरों में ही हम शुद्ध भोजन नहीं कर रहे हैं अथवा शुद्ध भोजन की व्यवस्थाएं नहीं बना पाते हैं, अथवा गुरु आए तो सोचना पड़ता है महीनों महीनों तक। माता आचार्य विशुद्ध सागर जी के ही विहार नहीं कराया, शिखर जी से पन्ना तक का आचार्य विभव सागर जी, और भी संघों में जहां आवश्यकता पड़ती है, ये जीव बस ये इनकी तारीफ नहीं है, हम तो आपको सिखा रहे हैं कि बीच में लाभ लेना सीख लो। और आचार्य भगवान भी यही सिखा रहे हैं आपको, सट आवश्यक क्यों कहे गए मां? कुछ नहीं करना है, अपना काम करते करते बीच का लाभ मुनाफा कमाना है। मैंने कहा था भावों को बदलो और अभी अभी बैठे बैठे अनेक पुण्य के उपार्जन करो। पुण्य राशि, मनीष कई बार फोन पे ही काम क्यों बनते हैं? यहां बहुत सारे लोग बैठे हैं बिलाला जी, जिनका काम फोन पे ही चलता रहता है और कुछ भी करना नहीं पड़ता है। वो क्यों होता है? क्योंकि इनने पहले कमाई कर ली थी, वही बीच वाली बीच वाली कमाई कर ली थी, इसलिए यहां भी फोन लगाते हैं और सारा काम बनता है। और यही कमाई हमने आपको बताई थी, ये कमाई करना है तो परिणामों को इतना श्रेष्ठ बनाओ, कम से कम कुछ नहीं मिल रहा है, बीच में मुफ्त का मुफ्त का चंदन वाह, बहुत अच्छी कला है ये तो। सुयस बेटा, हमने इन सबको बोला था एक दिन, महापुण्य का अर्जन करना हो सम्यक, कभी मुनि मत बनना, लेकिन मुनि बनने के परिणाम हमेशा बनाए रखना। हाँ, फ्री का ही लाभ हो रहा है, क्या लाभ पुण्य कमाने में, क्या लाभ, क्या जा रहा है। ऐसे ही माँ जिसके अंतरंग में, लेकिन यह भाव भी तभी आएंगे जब उसको अपनी महिमा ज्ञात होगी। जिन धर्म की, जिन कुल की अथवा संयम की महिमा जिस दिन आ जाएगी, तब ज्ञात होगा कि मेरे जीवन में कितना बड़ा असंयम भावों से जीवन निकल गया है, आगे की कोई तैयारी नहीं है। मनीष, क्यों रोज रोज दुकान खोलनी पड़ती है? झांझी जी, क्यों व्यापार करना पड़ता है? और वो जगदीश जी से पूछो, अब तो उम्र हो गई, अभी भी क्यों लगे हुए हैं? हाँ, यानी महाराज जी आगे की तैयारी, अब आगे की तैयारी जितना काल है जगदीश जी, उतनी तैयारी तो बहुत पहले ही आपकी हो गई थी, लेकिन उसके आगे की भी सोच लो। नहीं समझे मनीष? जगदीश जी से पूछो, जितना इनका आयु है सौ वर्ष, अपन एक सौ बीस बिल्कुल लास्ट तक मानते, क्योंकि एक सौ बीस तो अब आगम से ऊपर हम आपको नहीं भेज सकते, इसलिए एक सौ बीस बिलाला जी इनकी मान ली, सुरेंद्र भैया एक सौ बीस मान ली, और तब तक की तैयारी तो इनकी बहुत पूर्व में हो गई होगी, लेकिन अब काहे की तैयारी कर रहे? क्या बोल रहे मनीष? दो सौ चालीस की ज्ञानी, वही तो मैं कह रहा हूं, दो सौ चालीस की तैयारी तुम्हारी इस तैयारी से नहीं होगी जो हम बता रहे हैं, वो तैयारी करोगे तो दो सौ चालीस क्या, दो सौ चालीस क्या, अनंत भवों की तैयारी हो जाएगी। इसलिए तैयारी किसकी चल रही है? भविष्य की। देखो जितने लोग यहां बैठे हैं ना, ये सब अभिषेक करते हैं ना कि अभी भी केवल आयु पूर्ण होने की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि षट आवश्यकों का पालन ये मुफ्त का चंदन है, और लगाओ और आनंद लूटो। इसलिए यहां जितने लोग बैठे हैं, दो प्रकार से मोक्ष मार्ग में बढ़ा जाता है। आज आचार्य भगवान यही बता रहे हैं, आप अपने षटावश्यकों का पालन करते रहिए, श्रावक बन जाइए, संयम का व्रती बन जाइए। जिस योग्यता में आप हैं, आपका जीवन वर्तमान का भी सुंदर हो जाएगा और भविष्य की तैयारी हो जाएगी। मात्र एक सौ बीस वर्ष की नहीं जगदीश जी, अब एक सौ बीस वर्ष वाली तो बहुत कर ली, आपके बच्चे भी कर लें, इतनी होगी तैयारी। अब अपनी दूसरी तैयारी प्रारंभ करना पड़ेगी। जितने लोग बैठे हैं, बिलाला जी, आपने तो सारी तैयारी करके रख ली, अब तो रिटायर हो गए, अब तैयारी करो। ये तैयारी अनंत बार मैंने की है, अब तैयारी करें। नहीं हो रहा मुझसे मुनि बनना, मुनि भावों को भाऊंगा। नहीं हो रहा मेरे से संसार भोगों को छोड़ना, शरीर को छोड़ना, बिल्कुल मत छोड़िए, लेकिन संसार शरीर भोगों से विरक्ति के परिणाम करना प्रारंभ कर दीजिए, बस काम बनना प्रारंभ हो जाएगा। मां कुछ नहीं करना, कहां छोड़ने बोल रहे हैं हम, लेकिन परिणाम तो करना प्रारंभ करो, व्रती बनना प्रारंभ करो। सागार और अनगार रूप से दो प्रकार का धर्म कहा गया है और कैसे करना होता है यह बात ध्यान रखना चाहिए। आपको क्या क्या कहा, सबसे मुख्य है सुयस सम्यक। बेटा सीख लो, जीवन में कभी भी जो छह आवश्यक हैं यदि वह भी करते रहे तो यहां भी मजे में रहोगे और भविष्य की बहुत सुंदर तैयारी में रहोगे। सबसे पहला दान पूजा मुख्यम, दानम पूजा मुख्यम। इसलिए मैंने कहा जानजी जी कुछ लोग बहुत अच्छी तैयारी करते हैं माँ, ये पन्ना वाले बैठे हैं या कोई भी और भी लोग हैं जो इस तरह का कार्य किया करते हैं, माँ आप भी कर सकते हो। महाराज जी हम लोग कैसे करेंगे माँ? मैंने कहा जीवन में घर में ही चौका नहीं लगा पाते, लेकिन ऐसे लोग हैं जो महीनों महीनों अनेक स्थानों पर जहाँ स्थान भी नहीं होते हैं वहाँ चौका लगाया करते हैं। हम कैसे करें महाराज जी, हमारे साथ सब लोग साथ नहीं देते। माँ नहीं देते ना तो तीर्थ वंदनाएं करने तो आप जाते हैं ना। शिखर जी अगर जाते हैं, रुपेश जितने लोग बैठे हैं, देखो काला जी अपने पास में तैयारी है पूरी, जब तक अपन इस भाव में है इसकी तैयारी आपके पास पूरी क्या भरपूर है, लेकिन अब तैयारी करना है इसके आगे की। कितने लोग तैयारी करना चाहते हैं आगे की भी? नहीं, अभी नहीं है महाराज जी, सब करने के भाव ही नहीं होते। मैंने कहा ना, ऐसे परिणाम भी कर पाना, हाथ भी खड़ा कर पाना बड़ा मुश्किल है। मैंने कहा ना परिणाम ही नहीं होते, इसलिए कभी तैयारी नहीं होती। और यहां यही कह रहे हैं परिणाम कर लो तो तैयारी चालू हो जाए। मां कुछ नहीं करना है, यदि दस दिन के लिए पांच दिन के लिए आप शिखर जी जा रहे हो, तीन वंदना की तो दो दिन आकर दान की प्रक्रिया करो और वहां पर चौके लगाओ और अपने आनंद को लूटो। वहां आनंद लूटोगे, वहां पे सिद्धों की भूमि में भावी सिद्धों की आहार चर्या कराओगे तो आपका काम बन जाएगा। नहीं है महीनों जैसे चौके लगाने की व्यवस्था, लेकिन शिखर जी की वंदना को पांच दिन को जा रहे हो और पांच दिन आप वंदना नहीं करते, यहां नई व्यवस्थाएं बन रही, वहां तो बनी बनाई व्यवस्थाओं में मात्र आपको जाना है। और वहां पर जिस दिन इनसे पूछो, यानी शिखर जी की पहाड़ पर जब भंवर लाल जी थे और ये थे, ये भी थे उस समय वहां पर पहुंचे थे ऊपर, जब झांझरी जी भावी सिद्धों के हाथ पर ग्रास रखते हैं तब क्या आनंद आता है कि शिखर जी में मैंने भावी सिद्धों के हाथ पर ग्रास रखा। ये प्रकरण क्यों आया? मुझे अपने जीवन में जो धर्म है ये कैसे आएगा? तो यहाँ कह रहे हैं ए रस ए आर एस दस भेयम धम्मम सम्मत पुव्यम बढ़ियम सागर नगारम उत्तम सुह संपुज्जते हिम। जिनेन्द्र भगवान ने कहा है, देखो हम कुछ नहीं कहते, नहीं तो आपको महाराज जी क्या आप बोलते हैं, मैं कुछ नहीं कह रहा हूँ, यहाँ पे भी लिखा हुआ है, ये सब किसका कहा है, हर जगह क्यों ऐसा वर्णन आता है, ऐसा जिनेन्द्र भगवान का कथन है। यदि भविष्य की तैयारी करना है तो यही करना पड़ेगा। दो प्रकार का धर्म है, ग्यारह प्रकार के धर्म सहित सागारों का धर्म अर्थात श्रावक का धर्म, और ग्यारह के अतिरिक्त दस प्रकार के धर्म से युक्त मुनियों का धर्म। आपके थोड़े ज्यादा हैं, आपके धर्म थोड़े ज्यादा हैं, आपके श्रावकों के भेद में ग्यारह तरह से आपको सीढ़ी चढ़ना पड़ेगी और मुनिराजों के पास में दस ही हैं। इसलिए आपके पास में भाई ग्यारह प्रतिमाओं का रूप कहा गया है, जिसमें सागार अर्थात जो श्रावक हैं वे अपने धर्म का पालन करते हैं, लेकिन इसके पहले षटावश्यक ही नहीं कर पाए तो इसकी ओर कहां पहुंचेंगे। ग्यारह प्रतिमाओं में सबसे पहली प्रतिमा यदि दर्शन प्रतिमा है, उसका नाम दर्शन करना नहीं है मां, उसका नाम तो यह है कि दर्शन करते हुए, जिन दर्शन का नाम दर्शन प्रतिमा नहीं है प्रथम प्रतिमा, उसका तो यह है कि जिसके अंदर में अब संसार शरीर भोग निर्विण्णा पंच गुरु चरण शरणा। अब किसके जीवन में क्या हो गया है, परिवर्तन इतना ही आया है, जो मेरे को अभी जगत शरणभूत दिखाई दे रहा था, अब मुझे पंच गुरु की चरण ही शरण दिखाई देने लग गई है, और संसार शरीर भोगों की तैयारी मैंने पूर्व में कर ली है। जगदीश जी, संसार शरीर भोगों की सारी तैयारी है, अब संसार शरीर भोगों से निवृत्त होने की तैयारी ये प्रथम प्रतिमा में प्रारंभ हो जाती है। सम्यक दर्शन शुद्धा, ये और शब्द जोड़ लेना।
ये और शब्द जोड़ लेना, क्योंकि यह आचार्य समंतभद्र स्वामी है। एक एक शब्द ऐसा गिना हुआ चुनिंदा होता है जो पूरे के पूरे रहस्यों से भरा होता है। इसलिए हिमांशु, सबसे पहले यदि आवश्यकता है तो सम्यक दर्शन की है। सम्यक दर्शन शुद्धा पंच गुरु चरण शरणा संसार भोग निर्विण्णा, ऐसा ही प्रथम प्रतिमा का स्वरूप है। कभी भाव ही नहीं बनते। बनेंगे कैसे? क्योंकि हम पुराने चीजों पर ही अटके पड़े रहते हैं, नई की तैयारी करना ही नहीं चाहते। माँ, करना कितना है? सबसे पहला काम षट आवश्यकों का पालन करते हुए अपने जिन कुल पर जो श्रद्धान है, देवसास गुरु पर श्रद्धान है, उसको वृद्धिगत करते जाओ। आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है भविष्य की। जानजी जी, यदि सम्यक दर्शन ग्रहण कर लिया इस जीव ने, वह सामान्य देव नहीं बनता। माँ, भवनवासी के जो व्यंतर भवनवासी और ज्योतिष देव हैं, वहां जन्म नहीं होता है। यानी अब तो कल्पवासी देवों में ही जन्म होगा, और वहां भी जो जन्म होगा वह सामान्य देवों जैसा नहीं होगा, वह रिद्धि संपन्न देव ही वहां बनाता है। और वहां से आने के बाद में कमाई नहीं करना पड़ेगी। जगदीश जी, इस भव की दो सौ चालीस वर्ष की कमाई एक सौ बीस वर्ष में खत्म करना ही पड़ेगी, और एक सौ बीस वर्ष की सोचो कि दो सौ चालीस तक चलेगी तो वो संभव नहीं है। और एक सौ बीस में ही खत्म करके गए और दान और पूजा में लगा के गए तो नियम से दो सौ चालीस क्या अनेकों अनेकों भवों में मात्र भोग ही मिलेंगे, आ, कभी दुख नहीं आ सकता। यानी रूपेश, वहां से च्युत होता है जीव, स्वर्गों से यदि च्युत होता है जीव तो दीनहीन कुलों में नहीं, मध्यम वर्गों में नहीं, किसी राजपुरुष राष्ट्र राज श्रेष्ठी के रूप में ही वह जन्म लेता है। करना क्या है? तैयारी। कितनी तैयारी कर रहे हैं सी ए बनने की। माँ, बच्चों को आई ए एस, I P S, बड़े बड़े आई I T, doctor बनाने की तैयारी कर रहे हैं। आप कहना बेटा ये तैयारी तो तुम्हें सौ पचास साल के ही भोग दिलाएगी, लेकिन वो तैयारी मत छोड़ो जो तुम्हें अनंत भवों के भोगों का कारण बनेगी। और मात्र भोगों का कारण नहीं, उनको यह भी सिखाना जितना कुछ वर्तमान में मिला है वह भी पूर्व के पुण्य से मिला है। अभी तैयारी उसकी घटाओ नहीं, भविष्य का तैयार करना है। तो यह दान पूजा आदि सट आवश्यक। मंदिर जाना, माँ मंदिर जाने से पाप मिलता है ना? अरे तभी तो आप भेजते नहीं बच्चों को, कभी बोलते नहीं महाराज जी उनको पढ़ने जाना है, वे कैसे आएंगे?
जैसे ही आप बोलते हैं तो तुरंत आप रोक देते हैं कि उनको पढ़ने जाना है। माँ पढ़ने से पहले उनकी पढ़ाई तब सफल होगी जब जीव के पास में पुण्य होगा। पुरुषार्थ मात्र से काम नहीं होता है हिमांशु। यदि पुरुषार्थ से ही काम होता तो फिर सारे जीव पुरुषार्थ कर रहे हैं, सबके सब पास हो जाते, लेकिन पुण्य की पुण्य की कणिका बहुत अधिक कर रखी है तो अल्प पुरुषार्थ में काम होता है। और माँ पुण्य क्षीण है, बहुत पुरुषार्थ भी कुछ फल नहीं दे पाता है। ये दोनों बहुत बहुत अच्छे तरीके से इस बात को यदि जिन धर्म में आके आप नहीं समझ पाए तो आप मेहनत करते करते परेशान हो जाएंगे, लेकिन कभी राजा नहीं बनेंगे। सम्यक राजा बनना है ना बेटा, स्वयं राजा कभी कमा के नहीं बने जाता। मनीष ध्यान रखना, कोई भी राजा आज तक कमाई करके राजा नहीं बना। बताओ आप कौन सा राजा कमाई करके बनाए और कमाई किए बिना नहीं बना। राजा बनना है तो पुण्य की कमाई करना पड़ेगी, और जिसने पुण्य की, राजा जन्म लेता है, राजा बना नहीं जाता। ध्यान रखना मां, राजा कभी बना नहीं जाता, राजा तो पुण्य से बनता है। और वह राजा अपना पुण्य इतना लेके आता है, वह पुण्य कैसे एकत्रित किया जाता है, यह बोला सम्यक दर्शन ग्रहण करने से जीव के परिणामों की वह विशुद्धता जो उसको अनंत भवों में पुण्य का कारण बनती है, और वह उसे अनेक राज्य पद क्या, यानी अनेक ऐसे पद जो जीवन में सामान्य लोगों के लिए दुर्लभ होते हैं, वे सारे पद सम्यक दृष्टि के लिए सुलभ से सुलभ हुआ करते हैं। इसलिए माँ, मंदिर आने से पाप लगता है ना, देवसास गुरु की चरण को छोड़ना अच्छा लगता है ना, देवसास गुरु की चरण में जिसको पुण्य दिखाई ना दे उसको जगत में कहाँ पुण्य मिलने वाला है। इसलिए चाहे युवा हो रुपेश, सबके पास भेज दिया करो। देखो ये जिनेन्द्र भगवान की देशना है, एक के भी कान में पहुंच गई ना। जोशी जी आप जरूर यहाँ बैठे हैं, अगर यहीं बैठे बैठे आप जो कार्य कर रहे हैं, आदित्य जो ये कार्य कर रहे हो, नीरज, ये कार्य आप सोच रहे हो कि ये हमारा काम है, इतना करके करोगे तो कोई काम नहीं बनेगा। इतना अगर विश्वास कर लिया कि देखो ऐसे यदि यह देशना जिनेन्द्र भगवान की लोगों तक पहुंच जाए तो एक का भी कल्याण हो जाएगा, तो कितना फल आपको मिल जाएगा।